नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Ultimate knowledge पर। दोस्तों, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि आज दुनिया में भारत से छोटे-छोटे देश भारत से कई गुना आगे माने जाते हैं, लेकिन आज भी भारत दुनिया में एक विकासशील देश के तौर पर जाना जाता है और इसकी सबसे बड़ी वजह भारत में फैले भ्रष्टाचार को माना जाता है। भ्रष्टाचार के कारण भारत में कई ऐसे बड़े-बड़े घोटाले हुए हैं जिन्होंने भारत की अर्थव्यवस्था को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया है। अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे भारत में हुए कुछ सबसे बड़े घोटालों के बारे में। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। नंबर एक, कोयला घोटाला। दोस्तों, कोयला घोटाला तो आप लोगों को बहुत अच्छे से याद होगा क्योंकि कोयला घोटाले ने भारत में बहुत ज़्यादा सनसनी मचाई थी। इस घोटाले के अंदर कोल ब्लॉक्स का गलत तरीके से आवंटन किया गया था, जिसके कारण से सरकार को अनुमानित एक दशमलव छियासी लाख करोड़ का घाटा हुआ था। यह घोटाला कांग्रेस के राज में हुआ था, जिस कारण से कांग्रेस सरकार की बहुत ज़्यादा किरकिरी और बदनामी हुई थी। नंबर दो, टू जी स्पेक्ट्रम घोटाला। ये घोटाला भी भारत के सबसे बड़े घोटालों में से एक माना जाता है। इस घोटाले में यूनिफाइड एक्सेस सर्विस लाइसेंस का आवंटन होना था, जो कि गलत तरीके से किया गया था। कहा जाता है कि इस घोटाले के कारण भारत सरकार को लगभग एक दशमलव छिहत्तर लाख करोड़ का घाटा हुआ था और ये घोटाला भी कांग्रेस के ही राज में हुआ था। कोयला घोटाले के पाँच साल बाद टू जी स्पेक्ट्रम का घोटाला हुआ था। नंबर तीन, वक्फ बोर्ड लैंड घोटाला। वक्फ बोर्ड एक मुस्लिम चैरिटेबल संस्था है जो कि गरीब मुसलमानों की मदद करती है, लेकिन कर्नाटक वक्फ बोर्ड पर जमीनों के गलत आवंटन का आरोप लगाया गया था। कहा गया था कि कर्नाटक वक्फ बोर्ड ने 50% जमीनों का पूरी तरह से गलत आवंटन किया है, जिसके कारण से लगभग डेढ़ से लेकर के दो लाख करोड़ का घाटा हुआ था। नंबर चार, कॉमनवेल्थ गेम घोटाला। इस घोटाले के बारे में ऐसा कहा जाता है कि इस घोटाले में कॉमनवेल्थ गेम के लिए सत्तर हजार करोड़ रुपए का आवंटन किया गया था, लेकिन इन पैसों में से सिर्फ पचास प्रतिशत पैसा ही खेलों के लिए लगाया गया था, बाकी सारे पैसों को पूरी तरह से भ्रष्टाचार करके बचा लिया गया था। इस घोटाले के बारे में ऐसा कहा जाता है कि इस घोटाले में दस रुपये की चीज़ को सौ रुपये तक बढ़ा चढ़ा करके दिखाया गया था, जिस कारण से इस घोटाले में बहुत सा पैसा बिना खर्च किए ही पूरी तरह से रख लिया गया। ये घोटाला भी कांग्रेस के समय में हुआ था। नंबर पाँच, तेलगी घोटाला। तेलगी घोटाले ने भी भारत में बहुत ज़्यादा सुर्खियां बटोरी थी। कहा जाता है कि तेलगी घोटाले के कारण भारत की अर्थव्यवस्था को लगभग बीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का नुकसान हुआ था। तेलगी घोटाले का मुख्य आरोपी अब्दुल करीम था, जिसने नकली स्टाम्प पेपर बैंक और कई अन्य संस्थाओं को बेचे थे। कहा जाता है कि अब्दुल करीम का नेटवर्क भारत के लगभग बारह राज्यों में फैला हुआ था। नंबर छह, सत्यम घोटाला। सत्यम घोटाले ने भी भारत में बहुत ज़्यादा सुर्खियां बटोरी थी और इसे भारत के एक बड़े कॉर्पोरेट घोटाले के तौर पर जाना जाता है, जिसकी अनुमानित राशि लगभग चौदह हजार करोड़ थी।
सत्यम के चेयरमैन रामालिंगन ने अपने निवेशकों से कंपनी की हालत को पूरी तरह से छुपाया था और अपने निवेशकों को धोखा दिया था, जिसके कारण से ये कंपनी पूरी तरह से बर्बाद हो गई थी। हालांकि बाद में टेक महिंद्रा ने सत्यम कंपनी को खरीद लिया था। नंबर सात, बोफोर्स घोटाला। बोफोर्स घोटाला तोपों की खरीद से जुड़ा हुआ है, जो कि 1980 से लेकर के 1990 के बीच का था। इस घोटाले के बारे में ऐसा कहा जाता है कि इस घोटाले में 155 एमएम होविंजर तोपों की खरीद की गई थी, जिसके बदले में राजनीतिक रिश्वत दी गई थी, जो कि लगभग एक करोड़ साठ लाख डॉलर की थी। इस राजनीतिक रिश्वत को लेकर के कई बड़े-बड़े कांग्रेसी नेताओं के साथ-साथ राजीव गांधी तक का नाम आया था, जिसमें कांग्रेस की छवि को काफ़ी किरकिरा किया था।